जाए आपको पॉकेट जो मैंने आपको पहले वीडियो दिखा इती है, पहले मैंने आपको समें साइड वाली पॉकेट बताए थी, अब देखे मैंने आपको यह जैकेट निकाला है और इसे कोई भी बिगनर्स अराम से इसको बना सकता है देखिए यह मेरी पॉकेट है यह इस तरह से पॉकेट बनकर तयार हो चुके है और यह मैंने अच्छी लंबी बनाई है ताकि आप मेरा फोन भी आप प्रगाम से इसमें करी कर सकते हैं यहां तक पॉइंट आ रहा है आप चाहिए तो इससे लंबी भी इसको बना सकते हैं मुझे इतनी इनवती मैंने इतनी बनाई है देखिए आप आप देखे रहोंगे कि म कि आपकेश बहुत रही की बनती है कि पहले का होता है कि यहां से पॉजिए लिया और सफरे उसके बाद साथ से बना देखिए पर कब मैंने क्या करा इसमें इसी तरीका उस टाम हमारे पास टाइम नहीं होता मनने ही होता तो आप क्या है पॉजिए को छोड़ देते हैं और आप यहाँ पर ready-made pocket इस पर मनाकर attach कर देते हैं देखिए मैंने यहाँ पर portion छोड़ा हुआ है देखिए मैं आपको यह पहले आपको यह नीचे का यह जो घटाने और उसके बाद यह ओपर घटाने और फिर पीछे से pocket तो मैं आपको उसका पूरा तरीका बताओंगी अब देखिए मेरा यह इस तरह से मैंने यहाँ पर 24 फंदों के अपनी pocket बनाई है आप चाहें design के according देखिए मैंने design के according बेड में रखी हुए है ठीके ना? अब देखिए मैं यहाँ पर मैंने यहाँ प्लेइन फंदे बने हुए है और देखिए अब मैंने फंदे बने हुए है अब आपको करना है कि इसे कुछ नहीं बस यहाँ पर यह घटाना है तो यह घटाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर अप देखी यह फंद्टाने आप हमें क्यार गिम्त करने के लिए हमें यहाँपर यह रितीते चेएं इस तरश यहाँपर के थे था भलगा यहाँदेट नेकिब्स करिंगे निताए हमें फंद्दा के देखिए इस तरह से आप इसे छोड़ुए और दो का एक इस तरह से फंदर को लीजिए, दो का एक कर दीजिए और उसके बाद आप ये वाली जो पॉकेट जो पहला वाला पंदर आए आपके पास ये वाला पंदर इसके उपर ट्रा दीजिए जैसे फंदे नॉर्मल घटाते हैं इस तरह से यह इस तरह से यहां यह उपर जो पॉकेट का हिस्सा है बहुत इसलियर बहुत सुन्दर बनाईगा देखिए फिर देखिए मैं आपको दिखा रही हूं आपको इस तरह से पीछे बैक की साइक मैंने यहां पर घटाया है एक फंदा यह करा और इसके बाद मैंने यहां वाला फंदा इस तरह से उतार दिया फिर देखिए दो का एक पहले क्योंकि आप अगर आप यह नहीं उतारेंगे तो मैं भी अब दिखाते हैं आपको फली जो मेरी उपर बन कर आ दिया वह नहीं है इस सबब करा और यह वाला फंदा इसके उपर को उतार दिया रागा बीच में से कट नहीं हो अच्छे यह देखिए इस तरह से मेरी पूरी जो पॉकेट है और आम से यहां पर इसके फंदे मैं राम से घटा सकते हूं यहां पर यह करा और घटा दिया इसे पर और यह फंदा इस पर ऐसे करके उतार दिया फिर देखिए यह मैं कुछ उटा सा पॉशन जो नीचे की फंदे है वह घटाने बता रहे हूं इस तरह से यह करा दो का एक करा हमने और यहां से एक वापिस जो पीछे वाला बैक वाला जो मारा फंदा है उसके उपर से इसको उतार दिया धिया धियान रखना है हमेशा ही करना है और यह दो का एक करा और फंदे को इस तरह से तुझे आपको धियान रखना है यह फंदा थोड़ा सा धीला रखना है टाइट नहीं रखना अगर हम टाइट हासे करेंगे तो मारी पॉकेट में यहां पर चोहला जाएगा बहुत सुंदर बन कर आ रही है और इसी तरह से हम अपने ह पॉकेट यहां पर बन जाती है 16 फंदों की भी पॉकेट बनती है तो क्योंकि बच्चो के अपॉर्डिंग आप देखिए मैं अपने इसमें जैकेट में यहां पर 24 फंदों की या फिर आप 22 से लेकि 24 फंदों की पॉकेट तयार करती हूँ देखिए मैं यहां पर अपने फंदे घटा रही हूँ और इसी तरह से मैं अपने पूरे 22 या 24 फंदे जैसे बजिद ने दी आपको एवग वंवर उतने फंदे आप इसमें हाप घटा दीजे देखिए मैं आपको बता रही हूं मिशा, 2 का, 2 का एक करा इस तरह से और यह प से उतार रहे हैं अब हम आपको दिखाते हैं मेरे फंदें आपके कितने गट गट गया है तो यहां मुझे 25 नीची 24 ही चाहिए क्योंकि इचनी ही पॉके काफी है मुझे तो यह तो मैं आपको यहां पर पॉर्षित पना के दिखा रहे हूं आप चाहें तो जैसे भी आप अपनी पॉके अपनी जैकीटे बनाएंगे उस तरह से ठीक है अब उसके बाद जो हमें बाद वाला फंदा है यह जो भी डिजाइन है आपका साइट में आप वह बुनकर त्यार कर लीजिए इस तरह से सिंपल मैंने तीन और उल्टे और चैसी दे फंदे बनाए थे और उसके बाद फिर तीन उल्टे और फिर यह मेरी बैक साइट अब देखें मुझे बैक साइट में यहाँ पर यह उल्टे फंदे जो मेरी सारे हैं वो उल्टे के उल्टे ही होने है अब देखें आगर हम यहाँ पर पॉकेट त्यार करते हैं तो पॉकेट त्यार करने के लिए हमें यहाँ पर यह इतना ही पोजिशन करकर युख जाना हो मैंने क्या किया है insurance.. मैंने आपको देख बताई यह बहुत आसान प्रिक अब हमारे यह लोगे、 हमेरे यहां पर एक खलाई में फंडे घटाए ठीक है और हम एक खलाई में अपने बढ़ा लेगे यह हम पर अपना ऐक बना लों त्म पर और सीदा बना लीजिए और यह ऐसे उताल लेजे फिर उसके बाद देखे ट्रेंट्स मैंने यहाँ पर आप कोई बदार था यह नीची के फंदे घटा दिये अब देखे यहाँ पर मेरा next time शुरूता है अब देखे हम इसको यहाँ पर simply बूर लेते हैं एक फंदे को यह भी उल्टी साइट से है हम इसे उब लिया अब हमें क्या करना है इस फंदे में से अब हमें यहाँ पर ही यह फंदा हमें लंबा लेना है इस तरह से लंबा खिश लेना है हमें यहाँ पर लंबा लेकर इस धागे को यहाँ से आप देखिए हमें यहाँ पर क्या करना है सीडे की साइट इस धागे को हमें पीछे कर लेना है और देखिए इस धागे में से हमें यहाँ पर अपने फंदे बनाना है हमें ऊपर के लिए पॉकेट के लिए फंदे तो यहाँ पर देखिए हम एक फिर हम इदर से लेंगे एक इ छे, साथ, आठ, नो, देस, ज्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंध्रा, सोरा, एक बार, इधर से, सट्रा, एक बाई धर से, फारा, एक बार, देखे, इसी इतना ह पंदर से, ए porridge अंदर से, 19 20 एक बाइदर से एक बार यह इसको न यह ऐसे पड़ना है ताकि हमारे फंदे मिक्स ना हूँ 21 और एक ही हमारा 22 हमें यहाँ पर 22 पंदे चाहिए थे और हमें यहाँ पर 22 पंदो की पत्ति ना है तेकि यह फंदे मेरे इस तरह से बन गए हैं अभी थोड़ टाइट लग रहे हैं पर कोई नहीं अब हमें क्या करना है इसको अपने आगी फंदा ले रहा है और यह वाला जो और 22-24 पंदे आप अपने आराम से इसमें बना सकते हैं ठीक है अब देखिए मेरे यह पोजिशन हो गया अब मेरे यहाँ पर देखिए राउन शुरू हो गया रखिए अभी आपको लग रहा होगा इस खटे पर फंदे पर देखिए यहाँ पर मैं बताते हूं प्लुकुल इसली आपके फंदे यहाँ पर बनकर रिगा हो जाते हैं हमें यह बढ़ाने का तरीका है कि यह वाला बहुत इजी तरीका में बता रहे हैं आपको ताकि आप अराम से बना सके हैं अब देखिए अब देखिए मैं यहाँ पर वही तीन और यहाँ पर मैंने यहाँ पर 6 प्ल आप इसके ऊपर जो शुरू करेंगे वह आप इसमें यही डिजाइन यही पैटर्न शुरू करेंगे अब देखिए यहाँ पर मेरे तीन उल्टे हो गए अब देखिए यहाँ पर अगर आपको लगता है कि मेरे फंदे कुछ कम नहीं अब देखिए यहाँ से हम अराम से आप इसको ऐसे करके बढ़ा सकते हैं यहाँ देखिए एक और इसके बाद दो और यह तीन इस तो इससे फंदे आपने तीन बढ़ा दिये और आपके बाद देखिए चार पांच और छे छे फंदे हमारे सीधे हो गए ठीक है उसके बाद हम वापस से धागा लिए करेंगे और तीन फंदे हमारे उल्टे 1 2 3 ठीक है उसके बाद धागा पीछे करेंगे जो भी आपका डिजाइन हो वो ही आप यहाँ पर इसी पहते 1, 2, 3, 4, 5, 6 फिर दे के फिर थ्री बंदे उल्टे 1, 2, 3 आप दे के फिर थ्री बंदे वो 6 बंदे 1, 2, 3, 4, 5 और देखिए यहां हापको एक फिर पंदा कम लग रहा है तो आप यहां पर भी एक फिर इसे करके अपना इंक्रीस कर सकते हैं यह देखिए और मैंने यह फिर पंदा भी अपना इंक्रीस कर लिया यह देखिए मेरा 6 फिर ठीक है उसके बाद यह दिजाइन आपका फिर से वैसे के वैसे ही 3 उल्टे और 6 सीरे बंदे वो दिजाइन चल जाएगा आपको यहां पर यह अभी ऐसे लगा साथ अब देखिए यह चीज़ हम को ऐसे लगए यह कि आपने की क्या लिए पर जब हम पॉकेट बनाते हैं देखिए अब यह मेरा यहां पर 3 फिर उसके बाद 6 सीरे अब उसके बाद आप ऊपर कोई भी आपका डेजाइन हो वो आप इजी ली ऊपर बना सकते हैं अब देखिए मैं आपको जो मैं दिखा रही हूं मैंने जुज़ेके त्यार करी थी अब देखिए मेरा यह इस तरह से बनकर त्यार हो गया ठीक है कोई दिक्कत नहीं है देखिए दुपकर यह पॉकेट में पॉकेट का राजता यह देखिए यह चुटा सा डिजाइन है कि इसे मेरा पूरा हार जाएगा अब इसंदेशन हो यहां पर टाइट है ठीक है अब देखिए यही मैं आपको इसमें दिखाते हूँ मैंने यह वाला पॉर्शन इसमें यही बिनाया हुआ देखिए मेरी यहां फॉर्स ट्रो ऐसे ही रगी पर डिजाइन बनकर आया तो यह ट्रो सिंपल बहुत सुंदर बनकर तयार हो यह देखिए इतना कट है ठीक है चाहिए अपको डूसरी पॉर्केट दिखाते हूँ इस तरह से इसे पैक में करा अब उसके बाद हमें यहां पर अपना ब्लैक धागा लेना है तो यह ब्लैक धागा लेना है और अपना यहां से यहां से आपको इसके बिब्कुल यही से नहीं आपको क्या कोता है पॉकेट में हमने यहां पर 24 की बनाई के लिए आप हमें हापर कम से कम 30 फंदो की पॉकेट हमें पे चाहिए क्योंकि यह पॉकेट में जब हमाद यपा उपना अंदर लगा लेंगे तो हाथ थोड़ा सा स्पेस उचाहिए तो इसलिए हमें क्या करना होता देखिए मैं स्लाइट से बता रही हूँ आपको यह फंदे उठाने अब यह देखिए मैं यहाँ पर इस इधर से इतरे यहां से उठा देजिए और एक पंदा करके आपको यहाँ पर लॉक लगा देजिए चीक है यह रहने इसमें लॉक लगा उसी हिसाब से आप अपने बंदे गिलते जाएगे टू तरह से टू फिर यहाँ देखिए यह त्री इसली हो जाते है फॉर अब देखिए अब यह वादा देखिए यह देखिए मैंने यहाँ से उठा दिया है मैं जो यह इधर से उठाने है अब देखिए यहाँ पर पॉकेट का मैंने बैक पॉजिशन इसली है अब देखिए हम बैक पॉजिशन को क्या करेंगे हम यह इधर से लेंगे अब हम लेंगे इधर से अब जब आप इस तरह पोकेट पढ़ते हैं तो आपकी पोकेट सीधी आप चलिए तो हमें यहाँ पर हमें इन एक स्लाई ले लिए और यहाँ पर देखिए इस तरह से पकड़कर और हमें यहाँ पर इस तरह से यह अपर यह डाल लिया फंदे यहाँ पर डालने पर इस तरह से यहाँ पर एक नोट लगा लिए यह देखिए हमें यहाँ पर नोट लगा लिया अब हमें क्या करना है यहाँ पर स्टार्ट करना है यहाँ पर हम यहाँ पर देखिए ब्लैक पाला पोशन से उठा सकते हैं फंदे अपने वान जो भ राम से आपने आपने बहुत इजी देऊ, सफाई से उठाएंगे तो अब अब यह देखिए इसत्रे से फॉर अब हमने देखिए कि पॉक्लिधी में इसत्रे से पकड़नी है आप देखिए यहांपर देखिए इसे यहां पर यह जो मारी नीचे वाला पॉशर है ना इसे इसे करके हमें इस तरह हटा है 5, 6, 7, यह देखे इस तरह देखे 7, 8, और 9, प्रेंस मैंने यहां पर अपने 9, इस तरह से ही 10, 11, 12, देखे हमें इस तरह से ले नहीं पने पने ताकि पॉकेट टपनी उल्टी ना हूँ और देखे 13, 14, 15, 16, 17 इस तरह से इस लेंगे और हम यह इस तरह से उठा देंगे 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, और देहीरा देहे 27 इदर से मुठे से उठा लेके हैं और 28, 29, और यह 30, हमें 30 के लिए फिर आप चाहें तो और फंदे भी आप बढ़ा सकते हैं अब हमें यहाँ पर इस यह फंदे ही इमारी पॉकेट देखे इधर से मैं आप पुदी है अब आपको उधर से दिखाते हैं जो अपकी बेक साइड है यह इधर से जाएगी और यह फंदे हमारे नीचे को जो पॉआ जिर जजाईन है वो नीचे को उपनेगा इसलिए यहाँ की पॉजिशन में जिसे हमें उत्खाय था उसमें यहाँ इस तरह से अपना पॉकेट चली जाएगी अब हमें क्या करना है यह ऐसे ही पलटना है और यह फंदे को उधर आप देखे हमें यह उल्टी साइड तो हमें यह उल्टी करनी है तो हमें यह उल्टी कि इदर करनी है और सिंपल यहाँ चाहिए तो आप बेजाइन ढालें पर यहाँ पर अंदर कॉकेट है कोई जूरत नहीं है और यह हमें उल्टी और सीदी साइड ही करनी होती है मैं यहाँ प्लेन अपनी एक स्लाई उल्टी और एक सीदी इस तरह से करके देखी मैं आपको उल्टी स्लाई है मेरी क्योंकि यह बैक साइट से हो रही है और उसके बाद हमें जितनी रम भी अपनी पॉकेट टटनी है वो आप इसली समें बना सकते हैं यह पॉकेट बहुत एजी है और बुकुल अलग तरीका है और यह सिंपल सोबर इसे कोई भी न्यू बिगनर्स भी बना सकता है उन पॉकेट में हमें साथ में उसको कैरी करना होता है पॉकेट बनाने के लिए इसमें कोई बिजोड नहीं है इसमें आप पहले ही अपनी अब बना देजे और उसके बाद आप इसे बना देजे आप देखें मैं अंदर से आपको चमक रहा होगा इधर से यह लाग इस तर से यह आपका पॉजिशन सीधा आएगा तो हमें यहां पर सीधिस लाए करना है तो आप उल्टी स्लाइभी कर लोगें पर सीधिस लाए करे यह हम यहांपर सिंपल उल्टा सीधा करके कम से कम अपनी यह पर अभी मैं अपताती हूं आपको देखेगे इधर सीधा करना है यह हमारी सीधी स्लाइभ और इधर वारी स्लाइभी करना है लगभग हमें यहां पर देखिए हम यह अपने portion को इस तरह से ना पेंगे यह से तो यह कम से कम में यहां तक की पॉरिशन है वो complete करना है देखिए मैं इस तरह से complete कर रहे हूँ और इस तरह से ही आप यह से complete कीजे इस pocket पे mobile वगर आप बहुत एसली रख सकते हैं यह बिल्कुल plane मैंने pocket बनाए बताईए और बिल्कुल simple आपको design भी इसमें कुछ भी नहीं बनाना simple इससे पहले मेरे चैनल पर आपको ने रिखा होगा side वाली pocket में बहुत थी वह बहुत लाइक करी लोगोंने आप देखिए मैं इस front वाली pocket बना रही हूँ वह भी simple वाली यह बिल्कुल simple वाली है इससे कोई भी तयार कर सकता है जो दूसरे वाली होती है वह भी मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी और यह आप उल्टियो सीदी स्लाई करके इस पर 20-25 स्लाई से जादा अपनी स्लाईयां कर देची ताकि अपने design जो pocket है यह pocket इस तरह से कर के नापते हुए अपनी pocket को यहां तक ले जाएगे ठीक है नहीं ताकि आपका हाट जो आसान से आपका अंदर जा सके तो इससे बनाईगे में बहाती हूँ मेरी इतनी pocket बनका तयार हो चुकी है आप सोच रहे होगे कि मैं इसमें red color क्यों ला दिया क्यों जो जैकेट है मेरी बच्ची वी उनकी है और तो मैंने सोचा इसमें भी हम यहाँ पर मेरी black own कम पढ़ गए थी तो मैं देखिए इसमें हम इस तरह से लेंगे तो यह दिखाई नहीं देती है तो इसमें आप red color या आपके पास जो भी कोई color available हो आप उसकी जैकेट पना सकते है अभी देखिए अभी मेरा portion मना है सरफ इतना अभी मुझे यहां तक और बनाना है अभी इतना बनाया है और मुझे भी यहां तक और बनाना है अभी मेरी pocket छोटी है मैंने आपको इस ते दिखाया था क्योंकि मैंने यहां पर बिच में red color चोईट रदिया है तो जो भी आपके पास color available हो अभी बची हुई उन थी मैं इसमें वही लगा रही हूँ तो मेरे पास black उन खतम हो गई मैंने सुचा इतमें आप red उन कप लगा ले थी तो मेरे पास जो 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 उन बची हुई है मैं उस हिसाब से इसको बना रही हूँ क्यों मैंने फोड़ी जैकेट मैंने तयार कर ली त पूरा करती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि फेंस मेरे यहां पर यह पाकेट बनका त्याव चुकी है यह फंदे मुझे यहां पर देखिए इतनी फॉक्त मुझे काफ़ी है यह इस तरह से बाद में सिलेंगी अब देखिए हम यहां पर इसको घटाना है तो वह ही जैसे मैंने आपको पहले बिताया था दोका यहां पर एक कर दीजिए और उसके बाद फिर यहां पर दोका एक कर दीजिए फिर उसके बाद यह लफंदा वापसे उतार दीजिए आप इस कस्तरे से भी कटा सकते हैं यहां पर कोई जोरत नहीं है फिनिशिंगी नहीं तो इसी इसाइब में फिर वापस लेजिए दो का एक फिर फंदा है इस इसे इसे करके ही अपनी पूरी इस इस तरह से बन कराती है और यह हमारी पूरी रोग हमें इस तरह से ही कंप्लीट करनी है दो का बूंनाएं और इक ख़र दिए दें मैं यह वाला फंदा और यह बदा इस इसमा लिए और इसके बदों का एक कर देजिए इस तरह से अपनी पूरी पौकेट को बिखते हुए फिनिश की जिए मेरा इसमें यहां पर बुनाया का काम खथम हो चुका है अब बस मुझे य एक साइटास इसको सिलेंगे इस तरह से हम पूरा करते वे धागा अपना छोड़ा सा हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा रखना है क्योंकि जब हम यहाँ पर इसको सिलेंगे तो हमें यहाँ पर इसी धागे से ही से सिल देंगे अब की यहाँ से आप इसको इस तरह से थागा सुई में लेके और इस तरह से आप इसको स्टिश्ट कर सकते हैं देखि इस तरह से यहाँ पर इसे इस तरह से मैंने यहाँ पर नीचे वाले पॉश्ण को ठाना है और इस तरह से अपनी पूरी पोकेट को स्टिश्ट कर देना उ आप बची हुई उन से अपनी यह जीताव पॉकेट देखें, मैं आपको दिखाती हूँ, यह पॉकेट बिल्कुल तयार होगी, मैं इसको सिलकर दिखाती हूँ यह पॉकेट बनकर मेरी तयार हो चुकी, देखें, बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा कि आपने यह जिस तरह मेरा यह तूसरे आईडी से बनाई है, चाहे तो आप नीचे से जॉइन करें या फिर ऐसे ही, देखें, यह भी इस तरह से, इसमें मैंने दो कलर लगाए है, मैं काफी बहर वो रख सकते समाद रख सकते हैं, देखें, हाथ मेरा पूरा अंदर तर गया है, पॉकेट भी मैंने बड़ी बनाई है, इतने से घ्रज्गियों में यह लोगी है, इतना हाथ मेरा बज़ना जारा है, तो और बहुत अलाम से मेरा हाथ इसमें देखें, तो इसमें भी पॉक्टिट बन कर तयार है और इसमें कोई प्राब्लम आये तो मुझे बताना प्लीज अगर आपको में वीडियो पसंद आई है तो में वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू